नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको Kaushik ji टेक्निकल में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे UP polytechnic third semester thermal engineering के ऊष्मा उपचार चैप्टर के बारे में। तो यो जो परिचय है तो उसको देखेंगे और उसके कुछ टॉपिक्स आज हम पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो परिचय, इंट्रोडक्शन। धातु एवं मिश्र धातुओं में सामान्यतः प्रैक्टिकल आवश्यकता अनुसार के अनुरूप प्रयोग में लाए जाने वाले वांछित गुण नहीं होते, अतः ऊष्मा उपचार के द्वारा हम धातुओं तथा अलों के आवश्यकता अनुसार उनके गुणों में परिवर्तन करते हैं या उसके अन्य वांछित गुण उत्पन्न करते हैं। ऊष्मा उपचार में धातुओं को आवश्यक तापक्रम तक गर्म किया जाता है तथा फिर वांछित कर से शीतलन किया जाता है। अतः ऊष्मा उपचार विधि तापन एवं शीतलन की प्रक्रिया है। ऊष्मा उपचार निम्न उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए किया जाता है। तो उसके जो निम्न गुण हैं इस प्रकार हैं: धातुओं की मशीन योग्यता में वृद्धि करना, धातु कणों का साइज बदलना या उन्हें बारीक बनाना, तप्त रूपण, शीतल रूपण तथा अन्य रूपण क्रियाओं के फलस्वरूप उत्पन्न आंतरिक बलों को दूर करना। ठीक है दोस्तों, तो नेक्स्ट है जो इसमें थोड़ा जूम हो गया है ये, कोई बात नहीं। नेक्स्ट है धातु के यांत्रिक गुण जैसे तनन सामर्थ्य, कठोरता, तन्यता, आघात प्रतिरोध, संक्षारण से विरोध प्रतिरोध में वृद्धि करना। ठीक है, पांचवा पॉइंट जो है आपका धातुओं के चुंबकीय एवं विद्युत गुणों में वृद्धि करना। ठीक है, नेक्स्ट है घिसावट का विरोध करना, ऊष्मा तथा संरक्षण के विरोध प्रतिरोध दिखाना। ठीक है, नेक्स्ट है धातु सतहों की तन्यता होते हुए बाहरी सतह को कठोर बनाना। ठीक है, नेक्स्ट जो आपका धातुओं की कठोरता एवं भंगुरता कम करना, ये आपका आठवां पॉइंट है। ठीक है, नेक्स्ट है धातुओं की रासायनिक संरचना में परिवर्तन करना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अतः किसी धातु का ऊष्मा उपचार का धातुओं के घटकों, धातुओं गर्म तथा ठंडा की देरी की दर आदि पर निर्भर करता है। लोहे तथा इस्पात के बड़े घटक होते हैं, अतः इनको ऊष्मा उपचार करने से पूर्व घटकों का ज्ञान होना आवश्यक है। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है लोहे तथा स्टील के सूक्ष्म घटक। तो लोहे तथा स्टील के सूक्ष्म घटक, तो आयरन तथा स्टील में कार्बन विभिन्न रूपों में पाया जाता है, अतः इसमें सूक्ष्म घटक निम्न है, जिसे धातु सतह पर मैट्रिकल माइक्रोस्कोप द्वारा 2000 से चार, दो हजार दो सौ से चार सौ गुना बड़ा करके देखा जा सकता है। तो फर्स्ट जो है आपका फेराइट, नेक्स्ट है सीमेंटेड, नेक्स्ट है फ्लाइट, नेक्स्ट है लुडेब्राइट, ऑस्टेनाइट, बेनाइट और मार्टेनाइट, ट्रस्टाइट, सोरवाइट और अनुरूप स्वरूप। तो ये आपके जो टॉपिक हैं दस। तो ये था ऊष्मा उपचार का इंट्रोडक्शन परिचय। कैसा लगा कमेंट में बताना और चैनल पर पहली बार आते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर करना। धन्यवाद।